गुड मॉर्निंग एवरीवन, मेरा नाम है राहुल और आप देखना शुरू कर चुके हैं teaching warrior चैनल। सुबह सुबह हम देते हैं आपको hindi grammar का प्रैक्टिस सेट्स, जिसमें कि हम आपका बहुत ही कम टाइम लेते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चंस को सॉल्व करा देते हैं एमसीक्यू फॉर्म में, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराते हैं और जितने भी और अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस को समझा जा सकता है 360 व्यू देते हैं आपको। ठीक है, अच्छे लगे या पहली बार अगर कोई चैनल को देख रहा हो तो सब्सक्राइब कर देना, comment box में न्यू टाइप कर देना अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो। ठीक है, पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वे बड़ी सुंदर मूर्तियां बनाते थे। कैसी सुन-, मूर्तियां बनाते थे? सुंदर। प्रविशेषण पूछ रहा है, तो देखो मूर्तियां क्या है इसमें? विशेष्य। क्या है? विशेष्य। मूर्तियों की विशेषता क्या है? सुंदर, तो ये हो गया विशेषण। ठीक है, और सुंदर की भी जो विशेषता बता रहा है बड़ी, ये हो गया यहाँ पे प्रविशेषण। तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें? बी। क्या हो जाएगा? विशेष, इसमें प्रविशेषण क्या हो जाएगा? बड़ी। और विशेषण कितने प्रकार का होता है? चार, संख्यावाचक, सार्वनामिक, गुणवाचक और परिमाणवाचक। ठीक है, चार प्रकार का होता है विशेषण, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंधेरे कमरे में कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो इस वाक्य में सर्वनाम बताना है। तो देखो दिखना, सॉरी दिखाना, जिस भी के भी पीछे ना लग जाता है, मैंने आपको बताया वो सब क्या होता है? क्रिया। अंधेरा, उजाला, रोशनी, दिन, रात, ये सब क्या है? भाववाचक, भाववाचक संज्ञा। कं-, कमरा क्या है? संज्ञा। तो क्या बच गया इसमें? कुछ। आप इसकी जगह ना कोई संज्ञा भी लगा के देख सकते हो। अंधेरे कमरे में फोन भी नहीं दिखाई देता, जैसे आपने फोन रख दिया हो ना, वो भी। अंधेरे कमरे में फ्रिज भी नहीं, फ्रिज भी दिखाई नहीं देता, इस तरीके से भी कर सकते हो। तो जिसकी जगह, मतलब जिन संज्ञा शब्दों की जगह हम कोई अलग यूज कर लें तो वही सर्वनाम है। तो इसमें सर्वनाम क्या हो जाएगा? कुछ। और कुछ कौन सा सर्वनाम है? अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। क्योंकि सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? छह। सर्वनाम के भेद कितने हैं? छह। अंकुरित शब्द में प्रत्यय बताना है, प्रत्यय लगेंगे आपके पीछे या शब्द के अंत में लगाएंगे। अब देखो रित कोई प्रत्यय नहीं होता, अंग नहीं होता, इत नहीं होता, इत प्रत्यय होता है, ता प्रत्यय नहीं होता, इत होता है हमेशा। ये तो प्रत्यय ही नहीं है, ऐसे ही निकाल सकते हो आप, पढ़े होंगे तो आपने चालीस पैंतालीस प्रत्यय हैं समथिंग। ठीक है, तो उसमें क्या हो जाएगा प्रत्यय? इत, अंकुर प्लस इत, अंकुरित, इस तरीके से बन जाएगा। अंकुर क्या हो जाएगा इसमें? मूल शब्द हो जाएगा अंकुर। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना एंड शेयर भी प्लीज़। निम्न में से कौन सा व्याकरण और वर्तनी की वर्तनी से शुद्ध भाषा कहलाती? मतलब व्याकरण से भी और वर्तनी दोनों से शुद्ध भाषा को क्या कहते हैं आप? मानक भाषा। क्या कहते हैं? मानक भाषा। इसे याद कर लेंगे। और भाषा संबंधी अनुच्छेद कहाँ है? तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ इक्यावन तक दे रखे हैं। और भाषा किस में आती है? शेड्यूल एट में दे रखी है। और भाग सत्रह।
पूछे जाते हैं ये चीज़ें, याद रखना। और हमारी जो hindi भाषा है ना, वो भारोपीय परिवार की भाषा है। किसकी? भारोपीय, श्लिष्ट योगात्मक है hindi अपनी, इसे भी याद रख लेना। नेक्स्ट, जहाँ बिना काम करे काम का होना पाया जाए वहाँ कौन सा अलंकार होगा? तो देखो ये आपने एग्जाम्पल सुना होगा, बिन पद चले सुने बिन काना, ठीक है, इस तरीके से सुना होगा। तो वो क्या होता है, वहाँ विभावना अलंकार होता है। कौन सा होता है? विभावना अलंकार। अलंकार का मतलब होता है आभूषण। क्या होता है? आभूषण, मतलब ये काव्य के आभूषण होते हैं, ठीक है, याद रखना। भागीरथी प्रयत्न करने का मतलब क्या होता है? असाधारण प्रयत्न। क्या हो जाएगा? असाधारण प्रयत्न। नेक्स्ट, इसमें से किसमें द्विग समास है? समास का विलोम क्या होता है? व्यास। समास पदों की प्रधानता के आधार पर चार प्रकार के, अर्थ के आधार पर छह प्रकार के। तो देखो अब आपको लगेगा इसमें कि त्रिभुवन और तिरंगा, तिरंगा दोनों होंगे सर। तो एक चीज़ याद रखना, तिरंगा कभी भी आए ना तो ये विशिष्ट अर्थ देता है। क्या दे रहा है? विशिष्ट अर्थ। तो ये क्या हो जाता है फिर? ये हो जाता है बहुब्रीहि समास। अगर बहुब्रीहि ऑप्शन में ना हो तब आप द्विग लगाओगे। अब यहाँ पे तो पैसे भी दो दे रखे हैं, अगर यहाँ पे आपको क्या दे रखा होता, कोई भगवान जी का नाम दे रखा होता तो, तो आप तिरंगा लगा देते, मगर यहाँ स्पेशली अलग से ही दे रखा है त्रिभुवन, तो आप त्रिभुवन को लगाओ, आंसर क्या हो जाएगा? ए। अब दशानन और एकदंत क्या है? ये भी बहुब्रीहि समास है। बहुब्रीहि समास में क्या होता है? अन्य पद प्रधान, अन्य पद प्रधान, याद रखना। इप्सित का विलोम पूछ रहे हैं, विलोम का मतलब क्या होता है? विपरीत। जैसे रात का दिन होता है, भाई का बहन होता है, माता का पिता होता है, इसी तरीके से इप्सित का क्या हो जाएगा? अनिप्सित। क्या हो जाएगा? अनिप्सित, बी हो जाएगा, ठीक है, बी फॉर बॉय। नेक्स्ट, उल्लास। देखो मैंने आपको कई बार बताया उल्लास का सही संधि विच्छेद क्या हुआ, जहां पे द्विरुक्ति हो जाए, दो बार ला आ जाए, दो बार जा आ जाए, दो बार च आ जाए, च ल ज, दो बार टा आ जाए और न ल ना आ जाए, ठीक है, तो वहाँ क्या हो जाता है, पहला हटाओ और पहले की जगह ता लगा दो, दूसरा ऐसे ही लिख दो, तो इसका क्या हो जाएगा? उत्धन लाश। क्या हो जाएगा? उत्धन लाश। संधि कितने प्रकार की होती है? तीन, स्वर व्यंजन विसर्ग। स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं, याद रखेंगे। और इसमें कौन सी संधि है? व्यंजन संधि है। देखो मानस का हंस किसके जीवन पर आधारित है? देखो ये मानस का हंस है ना, आधारित तो ये तुलसीदास के जीवन पर है। किसके जीवन पर आधारित? तुलसीदास के। इसका मतलब ये नहीं है कि तुलसीदास जी ने लिखी है। मानस का हंस किसके द्वारा लिखी गई? अमृतलाल नागर।
अमृतलाल नागर। इस बात को आप याद रखेंगे। समझ में आ गया? ठीक है। अब देखो मैं एक चीज़ बता दूं, सूरदास, सूरदास जी की रचना याद कर लो आप। सूरदास जी की है सूरदास, सूरसारावली, साहित्य लहरी, ये तीन तो ट्रिपल एस से याद रख लो। साथ ही सूरदास और सूरसारावली, साहित्य लहरी और सूरसागर और भ्रमर गीत, इतनी याद रख लो आप इनकी, ठीक है। और आगरा में जन्म हुआ था सूरदास जी का, ये भी चीज़ याद रख लो, पूछा जाता है कभी कभी hindi में, आगरा में हुआ था। सूरदास जी का जन्म कहाँ था? आगरा। अज्ञ का विलोम क्या होता है? विज्ञ। क्या होता है? विज्ञ। गढ़ों पानी पड़ना, गढ़ों पानी बते का मतलब पता है? कहते जाओ कहते जाओ फिर भी लज्जित होना, उसे कुछ नहीं समझ में आ रहा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा उसमें, ठीक है, याद रखना। मुहावरे क्या होते हैं? मुहावरे आपके अरबी भाषा के होते हैं। मुहावरा शब्द जो है ना वो अरबी भाषा का है। मुहावरे क्या होते हैं? वाक्यांश होते हैं, ठीक है। और लक्षणा शब्द शक्ति होती है इनमें, क्या होती है? लक्षणा शब्द शक्ति। जिस दिन आ गया ना ये क्वेश्चन और वहाँ आपने जब एक नंबर कमा लिया तो जो सुकून मिलेगा ना अलग ही मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि मुहावरा लक्षणा होता है और ये जो होता है लोकोक्ति, ये व्यंजना शब्द शक्ति होती है, ठीक है, याद रखना। अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर लेना अगर आप पहली बार देख रहे हैं, और आपका कोई मित्र, दोस्त, फैमिली मेम्बर कोई भी तैयारी कर रहा हो hindi रिलेटेड तो उसे प्लीज़ शेयर करना। देखो मैंने हर बार बताया होगा आपको कि भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी। तो देखो आज मैं इस क्वेश्चन को तो नहीं बता रहा, क्वेश्चन नंबर एक इसका जवाब दोगे आप comment box में। अगर केवल इतना होता कि रसों की संख्या कितनी तो हो जाता आंसर नौ, मगर इस क्वेश्चन का आंसर बी नहीं है, पहली बात बता दूं। दस, ग्यारह और आठ में से तो आप बताओगे कि भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या है कितनी और कौन सा रस ऐसा है जिन्हों, जिसको उन्होंने रस नहीं माना, ठीक है। तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट, इस क्वेश्चन का जवाब आप दोगे comment box में। अगर आप बिल्कुल भी सीरियस हैं एक परसेंट भी, तो आप जवाब देंगे इसका। सकर्मक अकर्मक छांटने का एक सेकंड का रूल है। कितनी सेकंड? एक सेकंड की ट्रिक है। देखो नहाना स्वाभाविक क्रिया है, दौड़ना स्वाभाविक क्रिया, रोना स्वाभाविक क्रिया, मगर लिखना मतलब कुछ तो लिख रहा होगा, समझ रहे हो ना, कुछ तो लिख रहा हो, कुछ नहा रहा होगा, इसका कोई मतलब नहीं, कुछ दौड़ रहा हो, कुछ रो रहा हो, इन चीज़ों का कोई मतलब नहीं निकल रहा, ठीक है। ये स्वाभाविक क्रिया है, ये अस्वाभाविक क्रिया है, ठीक है। ऐ-, ऐसे भी समझ सकते हो आप, जैसे हर कोई नहीं लिखता मगर दौड़ते सब हैं, रोते सब हैं, नहाते सब हैं, इस तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। सकर्मक क्रिया में कर्म होता है, अकर्मक में नहीं होता। तेल देखो, तेल की धार देखो, इसका मतलब है रुख पहचानना। क्या हो जाए? रुख पहचानना। नेक्स्ट, गौरव का विलोम होगा लाघव। क्या हो जाए? लाघव।
नेक्स्ट, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है। जब हम और किसी से काम करवाते हैं ना, करता खुद नहीं करता काम, करवाता है, तो ये होता है प्रेरणार्थक क्रिया। क्या होती है? प्रेरणार्थक क्रिया। मैं मोहन से खाना बनवाता हूँ, मैं मोहन से लैपटॉप चलवाता हूँ, समझ रहे? पूर्वकालिक होगी, एक क्रिया होने के बाद दूसरी हो जाए। जैसे मैं नहाकर पढ़ने बैठा, मैं खाना खाकर खेलने गया, ठीक है, इस तरीके से याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा? डी। ठीक है, और क्रिया में आप सकर्मक अकर्मक याद रख सकते हो, वैसे ये इस तरीके से दे ही रखी है आपको, और भी बहुत सारी हैं क्रिया। ठीक है, नाम धातु याद रखना, लतियाना, बतियाना, हथियाना, इस तरीके से आता है नाम धातु। अब देखो इसमें से शुद्ध बर्तनी बतानी है। क्वेश्चन नंबर बीस बहुत बार बताया, आप दोगे जवाब इसका। उज्ज्वल इस तरीके से लिखते हैं, याद रखना। द्वारका याद रखना। और मैं आपको बताना चाहूँगा आशीर्वाद, आशीर्वाद, ठीक है, और वाल्मीकि, वाल्मीकि, ठीक है, इन चीज़ों को याद रख लेना। इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का भी आप जवाब दोगे comment box में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से किसकी बर्तनी शुद्ध है? तो उज्जवल कैसे लिखेंगे? दोनों जा आधे आते हैं, दोनों जा आधे आते हैं। कवित्री कैसे लिखते हैं? इस तरीके से, ठीक है। ग्रस्त का मतलब क्या होता है? मुक्त करना। ग्रस्त मतलब ग्रहण करना, मुक्त मतलब बाहर करना। नेक्स्ट, विजयदशमी में कौन सी संज्ञा है? संज्ञा उत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार, अर्थ के आधार पर पांच प्रकार। यहाँ पे क्या है? फिक्स है, एक ही होती है विजयदशमी। कैसी होती है? एक। जब कोई चीज़ एक है, जैसे हिमालय, गंगा, तो ये क्या होती है? व्यक्तिवाचक। अगर मैं कह देता दसवीं में कौन सी संज्ञा है तो हो जाती है वो जातिवाचक, ठीक है। मगर आंसर क्या हो जाएगा इसका? ए, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग और प्लीज़ शेयर कर देंगे क्लास को। नमक का दरोगा कहानी के लेखक कौन है? तो भैया नमक का दरोगा किसने लिखी है बताओ, सोचो। नमक का दरोगा लिखी गई है किसके द्वारा? ये लिखी गई प्रेमचंद के द्वारा, ठीक है। और कुछ बता दूं आपको नमक के दरोगा के अलावा? नमक का दरोगा तो प्रेमचंद की है ही है, और लिख लो कॉपी में, अच्छी अच्छी बताता हूँ। गोदान गबन, कर्मभूमि, रंगभूमि, मंगलसूत्र, सेवा सदन, निर्मला। निर्मला ऐसे याद रख लिया करो, प्रेम ना निर्मल होता है, ठीक है। ईदगाह, ईदगाह तो बहुत पूछी गई है इनकी, हद से ज़्यादा, ठीक है। और इनकी बाजार हुस्न, सेवा सदन को और क्या कहते हैं आप? इनकी बाजार हुस्न भी कहते हैं सेवा सदन को, ठीक है। इनका जो नाम था वो क्या था? रियल नेम जो था वो था इनका, सोचो, थोड़ा सा मुझे भी याद नहीं याद, नवाब राय था। क्या था? नवाब राय। इस तरीके से याद रख लेना। अब देखो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनकी भी कुछ याद रख लो। इनकी याद रखने वाली क्या है? अनामिका, अनामिका। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने एक रचना लिखी थी, किस नाम से? इन्होंने लिखी थी तुलसीदास नाम से, तुलसीदास, ठीक है। और मुझे जो याद आ रही है वो है अप्सरा, और थी इनकी माधुरी, सरोज, मतवाला, राग बिराग, स्मृति, तोड़ती पत्थर, भिक्षुक, गीतिका, इस तरीके से और हैं, ठीक है। और रामधारी सिंह दिनकर, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कौन है अपने? राष्ट्रकवि हैं, राज्यसभा के सदस्य भी रहे थे रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है। इनकी बहुत ज़्यादा जो पूछी जाती है वो उर्वशी पूछी जाती है। उर्वशी कौन सी पूछी जाती? उर्वशी। ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उस पर इन्हें। और रश्मि रथी, उर्वशी और रश्मि रथी याद कर लेना, बहुत पूछी जाएंगी, ठीक है। अगर जितनी मैंने आज बताई ना इतनी भी याद रख लेना, इन्हीं में से फंस जाएगी कोई ना कोई पेपर में। इसमें से कौन सा वार्णिक छंद है? दोहा, सोरठा, बैरव, उल्लाला, ठीक है। और चौपाई, रोला, गीत, हरगीत का, ये सब क्या है? ये मात्रिक छंद है, मात्रिक। और सवैया क्या है? ये वार्णिक, ठीक है, याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा? C, C right answer. Next, ए राकेश यहाँ आओ, मैंने बताया था इस तरीके का कभी भी चिन्ह दे रखा हो, ये संबोधन का चिन्ह होता है। किसका होता है? संबोधन। संबोधन का क्या होता है? विभक्ति होती है। हे राम हो बरे, ये सही। कर्ता की क्या होती है? ने। अधिकरण में पे पर, कर्ता ने कर्म करण से। कारक कितने होते हैं hindi में? आठ। नेक्स्ट, दोहा छंद का विपरीत क्या होता है? दोहा में ना पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह और बाद में दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती है, तो इसका विपरीत होता है सोरठा। क्या होता है? सोरठा, ठीक है। और कुंडलियां किस किस से मिलकर बना होता है? दोहा और रोला से। कुदरत, इस तरीके से याद कराया था ना मैं, बहुत पूछा जाता है कुंडलियां किस किस से मिलकर बना होता है, ये भी बहुत पूछा जाता है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? ए, ठीक है, याद रख। और चौपाई में क्या होता है? सोलह मात्रा। और दोहा तो आपको बता ही दिया, ठीक है। प्लीज़ सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको अच्छी लगी तो शेयर करो, दिल से लाइक करो। और देखो जितने भी दोस्त हैं ना, एटलीस्ट व्हाट्सएप ग्रुप्स में तो सेंड कर ही सकते हैं, टेलीग्राम पे कर सकते हैं हम, फेसबुक पे कर सकते हैं। तो सोशल मीडिया जितने भी चैनल्स हैं आपके, ग्रुप्स हैं, उन पर करें और सहयोग करें। बाकी comment box में इसकी पीडीएफ के लिए लिंक भेज दूंगा मैं, टेलीग्राम से जुड़ जाना, वहाँ मिल जाएगी आपको। मैंने, मैं ना पहले पीडीएफ डाल देता हूँ, उसके बाद वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। और ये वीडियो ना रात को ही बन जाती है आपकी, एक या बारह बजे करीब, तो आपको सुबह सात बजे मिल जाएगी। और बाकी कोई doubt हो, कुछ पूछना हो, कुछ नया अपडेट करवाना हो, कुछ नया जानना चाहते हो, तो उसके लिए comment box है, वहाँ पे बता दें, उस तरीके से हम फॉलो करेंगे, ठीक है। अपना और अपनों का ध्यान रखना, किसी एक इंसान को खुश करने की कोशिश करना, मतलब उसके चेहरे पे स्माइल लाने की कोशिश करना, सोचना, यही आज का टारगेट है। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।